हलो दोस्तों आपर स्वागत है कॉमलर्ण की यूट्यू चैनल पर जैसा कि आप लो जानते हैं कि जब हम Microsoft Word में किसी फाल को एडिट करते हैं या कोई specific function को perform करवाते हैं तो वह function क्या होता है बार बार repeat होता है जिससे कि हमें editing करने में बहुत ज्यादा time लग जाता है तो इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि हम किसी function को बार बार यूज़ ना करके हम एक ही बार में वह सारे function को कैसे easily भी यूज़ कर सकते हैं तो जैसा कि मैं आपको एक example के तुर समझाओंगा तो मैंने एक यहां पर डिजू में का format लिया है अब मैं इसमें क्या चाहता हूं कि मैं इस पर कोई बोल्ड का function perform करवां या फिर यहां पर मैं color change करवाना चाहता हूं यहां पर मैं कोई भी font ले ले पहले मैं इसको डिच करेंगे तो इसकी लिए को किया करना होगा पहले मैं इसको हटा देता हूं अब आपको क्या करना है क्या आपको जाना हैone यहां कि इन से करना तो आप को प्रक्र लेक्टेशन करना है और यहां प्रकुन सरेक्ट करना है यहां को आता है मैं को और यहां पिर की गवोट के स्वर्टalities करना हूं है तो मैं keyword के through करना चाहता हूं तो हम क्या करते हैं keyword को select करते हैं और यहां पर आप क्या करना है कि आपको shortcut देना है shortcut लेने के लिए आपको क्या करना होगा जो भी आप shortcut बनाना चाहते हैं उन सारे button को एक साथ आप प्रेस करना है तो जैसे कि मैं यहां पर control plus Q का इस्तमाल करना चाहता हूं तो control plus Q का इस्तमाल कर लिया अब नीचे में यहां पर आता है currently assign to मतलब इसका मतलब यह होता है कि यह जो shortcut है यह पहले से assign है किस के लिए reset पाड़ा के लिए तो आप change भी कर सकते हैं या फिर इसी shortcut का इस्तमाल भी कर सकते हैं तो मैं इसी shortcut का इस्तमाल करूंगा अब आपको क्या करना है assign पर क्लिक करना है अब यह क्या हो गया आपका assign हो गया अब इसको आपको क्या करना है close कर देना है पिर मैं यहां से color change करना चाह रहा था इवसके बात में यहां पे underline चाहता हूँ यहां से में फॉंट commissions और वह स्टाइएं अब आपको क्या करना है यहां से फिर फूर में जाना है और आपको क्या करना है मैक्लोज में आनिके बाद stop recording कर देना है यह आपका stop हो गया, अब आप जहां जहां इस चीज को इस्तमाल करना चाहते हैं, आपको क्या करना है, और जो आपका shortcut उसको प्रेस करना है, तो मेरा जो shortcut था वो था control plus Q, तो मैंने control plus Q को प्रेस गया, तो देखें यहां पर क्या हुआ, वो सारा function एक ही बार में इस्तमाल हो ग कि मैंने किस-किस function को किस sequence में किया है, तो आप control Z प्रेस करके आप check कर सकते हैं, जैसे ही control Z प्रेस करिएगा, वो सारा function आपको देखे जाएगा, यह देखिए, तो macro के थुरू आप एक से ज़्यादा function को एक बार में इस्तमाल कर सकते हैं, तो आपको यह वीडियो कैसा लग प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बता हैं, हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक यू